जारखन से एक ऐसी खबर निकल कर सामने आई जिसने सिर्फ हिंदुस्तान नहीं बलकि पूरी दुनिया में खलबली मचा दी और खबर थी एक विदेशी महिला से जुड़ी हुई एक स्पैनिश महिला जो अपने पती के साथ भारत के यात्रा पर आई थी लेकिन जारखन में उसके साथ सामोहिक दुश्कर्म किया गया साथ आरोपियों ने उसके साथ दुश्कर्म किया ये पूरी खबर क्या थी और उसके बाद अभी इस पर क्या अपडेट है आरोपि कहां पर है और अब कारवाई किस लेवल पर चल रही है सब कुछ आज इस वीडियो में मैं आप को बताने वाली हूँ सबसे पहले मैं आपको ये बता दू अठाइस साल की महिला जो अपने पती के साथ भारत आती है आपको मैं ये भी बता दू कि वो महिला बाईक यात्रा पर अपने पती के साथ इससे पहले भी इरान इराग कई ऐसे देश जिनकी यात्रा कर चुकी है वो बात सबके सामने कैसे आई उस महिला ने खुद अपने इंस्टेग्राम अकाउंट से एक स्टोरी डाली एक स्टोरी पोस्ट की और उस पर उसने सवाल भी किया कि भारत में तो आतिती देवो भवा होता है ना फिर जारखंड में हमारे साथ ये क्यूं हुआ अब उस महिला की दोनों ने यानी की पति और पत्ती ने अलग अलग मोटर साइकल रखी है और इसी तरह वो अलग-अलग देशों के यात्रा करते हैं इराक, इरान, सौधी अरब के बाद वो पाकिस्तान पहुंचते हैं और पाकिस्तान से 8000 किलोमीटर का सफ़र तै करने के बाद बाइक से ही जुलाई महीने में भारत में प्रवेश किया और जब वो भारत में आये तो मैं आपको बता दूं वो लद्दाग गए, बेकानेर के कण्णी माता मंदिर में वो गए, कन्या कुमारी गए और फिर फरवरी का महीना जब शुरू हुआ वो श्रिलंका भी जाने की उनकी खबर सामने आई, फिर पश्चिम मंगाल होते हुए नेपाल उन्हें पहुँचना था और य आपको एक और खबर मेरे पास है, वो भी बता देती हूँ, महिला ने आप बीती बताई है, यानि कि अब चुकि जब उसे अस्पताल पहुचाया गया, उसके बाद पुलिस इन्वेस्टिगेशन इस पूरे मामले को लेकर शुरू हुए, उनमें से अभी तक की जानकारी है कि तीन पकड़े जा चुके हैं, बाकियों की तलाज भी लगातार चल रही है, इंस्टेग्राम अकाउंट पर वो जो महिला है, चुकि अब जो सब के फोटोग्राफ्स हैं, वो भी एक के बाद एक आने लगे है, वो खुद महिला फोटोग्राफ्स को शेर करती है, और वो में उसकी स्टोरी देख रहे हैं, वो यह अपील करती है, कि आप लोग जादा से जादा इस फोटो को पहुँचाएं, जिससे कि यह आरोपी भी, जिसने मेरे साथ इतना गलत काम किया, वो पकड़ में आ सके, उस महिला ने आप बीती क्या बताई है, यह रेकॉर्ड में है, वो में आपको बताती हूँ, वो महिला कहती है कि मेरे पती को बान दिया गया, और जो ग्यांग रेप कर रहे थे, आप जरा सोचिए, कि ग्यांग रेप करने वाले उसे लगातार पीट रहे थे, उसने यह कहा कि उस रात उसे ऐसा लगा कि वो उसे जान से मारने वाले हैं, यानि कि उसकी हत्या कर देंगे लेकिन उस जिन्दा बची इसके लिए उसने उपर वाले को उसके लिए शुक्र गुजार भी उसने बताया हाला कि उसने बाद में ये कहा कि उसके बाद जब चुकि उसके पती के हाथ पहर बांधिये गए उसके बाद जब वो पुलिस टेशन गए तब इस पर investigation शुरू हुई अब मैं आपको ये बता दू कि इस वक्त भारती जनता पार्टी बहुत हमलावर है उसकी कारण एक तो ये कि किसी भी महिला के साथ अगर हिंदुस्तान में और आप सूचे कि कोई महिला जो बाहर से हमारा देश घूमने के लिए आ रहे हैं भ भूमने के लिए परेटन के लिहास से बहुत बड़ी तादाद में जो परेटक हैं विदेशी खास्तोर पर वो पहुंचते हैं अब कोई ऐसी महिला जो दूसरे देश से भारत में आ रही है और अगर भारत की किसी राज्जी में उसके साथ इस तरह का क्रत्य हो तो भारत की छवी पर क्वेश्चन मार्क विदेशी लेवल पर जो दुनिया के पटल पर है वो जरूर होगा इसलिए बीज़पी सरकार इस मुद्दे को लेकर जार्खन सरकार पर बहुत जादा हमलावर है वहाँ पर जगा जगा पर प्रदर्शन की तस्वीरे सामने आई हैं जार्खन है कि महिला सुरक्षा के नाम पर क्या आप किसी महिला को जो दूसरे देर से आई हुई है क्या आपके राज्य में इस तरह की सुरक्षा मिलती है और फिर लगातार आपको मैं बता दूं कि वो तस्वीरे सामने आई जब पोस्टर जो हैं वो जलाये जाते हैं अलग अलग ज इस मानसिक्ता को भी जरा समझीए कि अगर वो महिला जो विदेश से आई वो अपने इंस्टेग्राम अकाउंट से ये बार शेयर कर रही है कि उसके साथ कितनी घिनावनी हरकत को अंजाम दिया गया तो फिर आप समझीए कि हिंदुस्तान में कितनी तादाद में विदेशी परिटक यहाँ पर पहुँचते हैं और अगर ये इमेज अगर ऐसी खबर से एक इमेज सेट होने के लिए बाहर जा रही है तो ये हिंदुस्तान के लिए भी बहुत अच्छा नहीं है इसलिए कोशिश यही है और आप मैं आपको बता दूँ कि भारते जनता पार्टी ने पूरी तरह से दबाव बनाया है सरकार पर प्रशासन पर जिससे की उस महिला को इनसाफ मिले और साथी उस महिला को अच्छे से अच्छा इलाज मिले इसकी भी यहाँ पर इसे भी सुनुश्रित किया गया है और जो आरोपिय भी गिरफ्त में नहीं आये हैं उन्हें भी जल से जल पकड़ लिया जाए एक तरफ तो ये खबर है एक तरफ ये कारवाई है लेकिन दूसरी तरफ में आपको बता दूगर आप सोशल मिलिया पर देखेंगे तो इस वक्त वो विडियो जो इस महिला की तरफ से खुद अपने अकाउंट पर शेयर किया गया वो ट्रेंट कर रहा है हर कोई इस पर सवाल पूछ रहा है कि आखिर हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की किसी राज्य जहर्खन में ऐसा कैसे हो सकता है लेकि सवाल बहुत सारे हैं कि आखिर इस महिला सुरक्षा की मुद्दे को आने वारे समय में ऐसा किसी के साथ फिर ना होने पाए चाहे वो किसी देश से किसी राज्य से क्यों ना हो चाहे वो हिंदुस्तान की ही महिला क्यों ना हो इसे कैसे सुरिश्चित किया जाएगा कहीं सारे सवाल है और इन सवालों के बीच में सवाल ये भी कि जो आरोपी अभी तक गिरफ में नहीं आये हैं उनके गिरफतारी कब हो कब होगी ये सबसे बड़ा सवाल इस वक्त भी जारकंट से निकल कर सामने आ रहा है कर दो जारकंट से बड़ा से बड़ा सामने रहा है